ऑल राइट गाइस, तो आज हमारे पास में ना बॉडी बिल्डिंग वर्ल्ड की काफ़ी सारी अपडेट्स हैं, जिसमें कि हम सबसे पहले बात करने वाले हैं क्रिस बमस्टेड के बारे में। तो रिसेंटली दोस्तों सीबम ने एक बहुत ही डिफरेंट टाइप का एक बहुत ही ह्यूज अपडेट हमारे साथ में शेयर किया। तो दोस्तों रिसेंटली ये मेंस फिजिक लुक में अपना जो करंट फिजिक अपडेट है वो हमारे साथ में शेयर करते हैं, जिसमें कि सीबम काफ़ी ज़्यादा डेंजर हमें दिखाई दिए। दोस्तों आमतौर पर हम सभी लोग जानते हैं कि Cbum 5 time classic physique Olympia champion है, बट आज इन्होंने अपना एक अपडेट शेयर किया है मेंस फिजिक लुक के साथ में। एंड फिजिक वाइज आप लोग इस अपडेट को देख सकते हैं, ओवरऑल टॉप नॉच फिजिक इनकी दिखाई दे रही है। आप लोग देखिए स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा दिख रहा है सीबम का। हालांकि मेंस फिजिक के अकॉर्डिंग दोस्तों ये जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा ह्यूज है, जिसके कारण थोड़ा सा फ्रेम इनका ओवररेटेड लग रहा है। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग एक साल पहले की बात करें, जब मेंस फिजिक डिवीज़न में किसी भी तरह की हाइट और कोई भी वेट लिमिट नहीं होती थी। बाकी मेरे पास एक छोटा सा कंपैरिजन है इनका करंट ओलंपिया Ryan Terry के साथ में, तो आप बताइए दोस्तों आपको Ryan Terry को देखते हुए क्या लगता है कि क्या सीबम अगर मेंस फिजिक से कम्पीट करेंगे तो क्या ये इस कैटेगरी से भी ओलंपिया का टाइटल विन कर पाएंगे? इसके बारे में दोस्तों आपके जो भी ओपिनियंस हो आप लोग जल्दी से हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। नेक्स्ट अपडेट के अंदर दोस्तों मैं सबसे पहले बात करने वाला हूं Wesley vissers के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इनका करंट फिजिक अपडेट आपको दिखाना चाहता हूं, जिसमें कि रिसेंटली वेस्ली अपनी चेस्ट के ऊपर काफ़ी कमाल के जो फाइबर्स हैं वो शो करते हैं। इसके अलावा इन्होंने रिसेंटली अपना जो माइंड है वो भी ओपन कर दिया है for the classic physique Olympia top 5 prediction. तो सबसे पहले फिफ्थ प्लेस पे दोस्तों Wesley vissers रखते हैं ब्रियन एंसली को, फोर्थ उर्स कैलेंस की, third Ramon dino, second Cbum और फर्स्ट खुद अपने आप को। तो आप लोग भी बताइए दोस्तों कि आप लोग Wesley vissers की इस टॉप 5 प्रेडिक्शन से कितना ज़्यादा सेटिस्फाइड है, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट अपडेट के अंदर दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं अपने current men's physique Olympia champion Ryan Terry के बारे में। तो दोस्तों रिसेंटली Ryan Terry अपना एक कंप्लीट फिजिक अपडेट हमारे साथ में शेयर करते हैं, जिसमें कि अगेन हमेशा की ही तरह Ryan Terry काफ़ी कमाल की फिजिक हमारे साथ में शेयर करते हैं। दोस्तों ये एक one of the best update है Ryan Terry की 2024 ओलंपिया प्रेप का। आप लोग देखिए साथ ही साथ Ryan Terry का mid section one of the best है overall men's physique body building category में, क्योंकि आप देखिए क्योंकि आप देखिए एब्स मसल्स हो, रेक्टस मसल्स हो या फिर हो इनकी obliques, side obliques, external obliques, सब कुछ वन ऑफ द बेस्ट है मेरे according. Overall body building world में one of the best update है, one of the best mid section है दोस्तों ये पूरे के पूरे मेंस फिजिक ओलंपिया में। बेशक कुछ एथलीट्स अपने मिड सेक्शन में बढ़िया हार्डनेस शो करते हैं, बट ओवरऑल दोस्तों इतनी कंप्लीटनेस किसी भी एथलीट के पास नहीं है। बाकी आप लोग बताइए दोस्तों इस अपडेट को देखते हुए कि क्या अगेन आपके अकॉर्डिंग Ryan Terry 2024 ओलंपिया का टाइटल भी विन करने जा रहे हैं। इसके बारे में दोस्तों आपके जो भी ओपिनियंस हो आप लोग जल्दी से हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें।
नेक्स्ट अपडेट आ रही है दोस्तों Rubiel Mosquera की साइड से, जिनका कि एक रीसेंट अपडेट हमारे सामने बहुत ही प्यारा फिजिक अपडेट निकल कर आया है। दोस्तों फिजिक रिसेंटली Rubiel Mosquera की काफ़ी अच्छी दिखाई दी। सबसे पहले तो मैं इनकी कुछ बातों से बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ, क्योंकि इन्होंने पहले बोला था कि ये इटली प्रो शो में कम्पीट करेंगे और फिर इसके बाद इन्होंने ये भी बोला था कि ये यूके वाले शो में कम्पीट करेंगे, लेकिन इन्होंने दोनों में से किसी भी शो के अंदर दोस्तों एंड मोमेंट पर आके कम्पीट नहीं किया। तो फिर इसके बाद में ना क्या होता है कि लोगों ने इनके बारे में बोला कि ये इटली वाले शो में हंटर लब्रादा से डर गए और यूके वाले प्रो शो में ये ब्रैड विल्किन और ब्रूनो सेंटोस से डर गए और इसी रीज़न से इन्होंने इन दोनों शोज़ में कम्पीट नहीं किया, जबकि लिस्ट के अंदर इनका नाम था। बाकी फिजिक अपडेट दोस्तों रिसेंटली कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसमें कि काफ़ी इंप्रेसिव इनकी फिजिक दिख रही है, अच्छी कंडीशन में ये नज़र आ रहे हैं, प्लस साइज़ भी इनका काफ़ी बढ़िया है, फुलनेस बॉडी पे ये अच्छी शो कर रहे हैं करंटली। बाकी नेक्स्ट शो को लेकर हम सभी लोग इनसे होप लगा के बैठे हैं कि ये जल्द से जल्द अनाउंसमेंट करें अपने नेक्स्ट शो की। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट अपडेट के अंदर रिसेंटली एक प्रो शो होता है सैन एंटोनियो प्रो शो, इसका जो टॉप सिक्स का रिजल्ट है वो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप इस फोटो के अंदर देख सकते हैं कि फर्स्ट के बजाय हमें इस कंपटीशन में सेकंड प्लेस वाला जो बॉडी बिल्डर है वो ज़्यादा बेटर लग रहा है, फिर चाहे हम फ्रंट साइड से बात करें या फिर बैक साइड से। तो इस रिजल्ट के बाद दोस्तों लोगों ने बोला है कि इस शो में एक बहुत बड़ी रॉबरी हुई है। लोगों ने ऐसे कमेंट्स भी किए कि जजेस ने काफ़ी ख़राब डिसीजन दिया है। बाकी आप लोग दोस्तों सारे विनर्स का जो नाम है वो यहाँ देख सकते हैं। बट एक दोस्तों एक लास्ट ओपिनियन मैं आप लोगों से अपनी ऑडियंस से लेना चाहता हूँ कि आप बताइए कि क्या सच में ये रिज़ल्ट एकदम हंड्रेड परसेंट सही है या फिर यहाँ पे रिज़ल्ट में चीटिंग हुई है। इसके बारे में दोस्तों आपको क्या लगता है? आप लोग सारे बॉडी बिल्डर्स की फिजिक को देखते हुए अपने थॉट्स हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट एक बहुत ही छोटा सा अपडेट आ रहा है एंड्रू जैक्ड की साइड से, जो कि रिसेंटली सिर्फ अपने ट्राइसेप्स और शोल्डर्स का एक छोटा सा अपडेट हमारे साथ में शेयर करते हैं। तो आप देखिए दोस्तों कितना डेंजर ये अपडेट है। सिर्फ ट्राइसेप्स को देखते हुए ही हम इनकी ओवरऑल काफ़ी खतरनाक फिजिक का अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि कमाल के ट्राइसेप्स ये इस अपडेट में शो कर रहे हैं, फुल्ली पीक्ड हैं, I mean full shredded है इनके ट्राइसेप्स, अच्छी कंडीशन को दिखा रहे हैं और साइज भी दोस्तों इस अपडेट में अच्छा शो हो रहा है। अपडेट ये छोटा सा है बट बढ़िया थ्री डी लुक ये यहाँ पे शो करते हैं। तो अकॉर्डिंग टू मी दोस्तों एंड्रू जैक्ड इस बार काफ़ी बढ़िया कर सकते हैं एंड अकॉर्डिंग टू मी इनके अंदर ये पोटेंशियल है कि ये टॉप फोर की फाइट में आ सकें इस साल। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपडेट आ रही है डायरेक्ट लंसफोर्ड की साइड से, जो कि रिसेंटली फ्रंट बॉडी का अपना एक काफ़ी कमाल का जो अपडेट है वो हमारे साथ में शेयर करते हैं। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं डायरेक्ट लंसफोर्ड की back one of the best in men's open body building category, but धीरे धीरे दोस्तों ये अपनी जो फ्रंट बॉडी है उसको भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करते हुए जा रहे हैं। एंड रिसेंट में भी दोस्तों डायरेक्ट का ये जो अपडेट है वो भी काफ़ी ज़्यादा डेंजर है पहले के कंपैरिजन में। ओवरऑल धीरे धीरे काफ़ी अच्छी हार्डनेस डायरेक्ट लंसफोर्ड शो करने लगे हैं, बट धीरे धीरे जो कंडीशनिंग है वो भी काफ़ी अच्छी होने लगी है। बाकी आप लोगों को भी दोस्तों डायरेक्ट लंसफोर्ड के इस छोटे से फ्रंट फिजिक अपडेट को देखते हुए क्या लगता है कि अगर डायरेक्ट लंसफोर्ड सच में 2024 ओलंपिया को विन कर सकते हैं? इसके बारे में दोस्तों आपके जो भी ओपिनियंस हो आप लोग जल्दी से हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। नेक्स्ट अपडेट आ रही है दोस्तों द म्यूटेंट निक वॉकर की साइड से, जो कि करंटली अपनी लेग्स का एक कंप्लीट अपडेट हमारे साथ में शेयर करते हैं। तो दोस्तों पहली नज़र में ही मैं इस अपडेट को देखते हुए ये बोलना चाहता हूँ कि Nick Walker currently size wise अपनी क्वाड्स मसल्स को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर चुके हैं। स्पेशली आउटर क्वाड्स दोस्तों इस अपडेट में मुझे काफ़ी बढ़िया लग रही है। एंड टाइम को देखते हुए दोस्तों ये अपडेट कंडीशन वाइज भी काफ़ी अच्छा है। अभी से ही काफ़ी बढ़िया जो वीन्स हैं वो इस अपडेट में दिखाई देने लगी हैं, जो कि एक लो बॉडी फैट परसेंटेज का एक बहुत बड़ा शाइन है। बाकी आप लोग भी बताइए दोस्तों, आप लोगों को भी निक वॉकर का करंट लेग अपडेट कैसा लगा। बाकी इस वीडियो के फर्स्ट अपडेट के अंदर दोस्तों आप लोगों ने सीबम का एक मेंस फिजिक वाला अपडेट देखा, बट एक वो एक मजाक वाला वे था। बट हम बात करें सीबम के मेन अपडेट के बारे में, तो दोस्तों करंटली सीबम अपना classic physique Olympia classic category के अकॉर्डिंग एक रीसेंट अपडेट हमारे साथ में शेयर करते हैं। तो करंटली दोस्तों इस अपडेट में सीबम काफ़ी ज़्यादा मैसिव, काफ़ी ज़्यादा डेंजर हमें दिखाई दिए। अच्छी डिटेलिंग्स दोस्तों यहाँ इस सीबम के अपडेट में शो हो रही हैं। स्पेशली साइज़ काफ़ी बढ़िया है, चेस्ट अच्छे से पंप है, अच्छी फुलनेस ये अपनी चेस्ट वगैरह पे शो कर रहे हैं। एंड धीरे धीरे हार्डनेस भी दोस्तों सीबम की इस फिजिक में आने लगी है। और आप लोग इस अपडेट के अंदर दोस्तों एक और चीज़ देखिए कि इस साइड से सीबम की जो ओवरऑल आर्म्स हैं वो बहुत ज़्यादा हार्डर साइड पे हैं। बाकी आप लोग बताइए दोस्तों, आप लोगों को भी सीबम का ये रिसेंट फिजिक अपडेट कैसा लगा। एंड आज की इस वीडियो में तो इतना ही रखते हैं दोस्तों। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर प्रेस करें ताकि हमारी नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप सभी तक पहुंच सके। Like and share. Thanks for watching.